हेले सुदेंट मैं कामी सी मां कर्यार का फबिकी स्कूल पेंडा रोग छेतिन जड़की हिंडी सीची कर बच्चों सर्वनाम किसे कहते हैं जो सब संध्या की स्कांपर प्रविक्त होते हैं उसे हम सर्वनाम करते हैं सर्वनाम की 6 भेद होते हैं पहला है गुरुषवात सर्वना दूसर है अलिश्यवात सर्वना तीसर है अलिश्यवात सर्वना चौथा है रश्नवात सर्वना पांचवा है संबंदवात सर्वना और छटवा है नीजवात सर्वना तो बच्चों आजहां इन्हीं सर्वनाम के ये थेट के बाई उपड़ेंगे, तो सर्वनाम के थेट, सर्वनाम के थेट, पहला है उन जोजी सर्वनाम, बच्चों, पूरुस राचे सर्वनाम किसी करते है जो, सर्वनाम से बोलने वाले, सुने वाले, यान्य लोह के लिए प्रयोग होता है उसे ही हाँ, पूरुस राचे सर्वनाम क करते हैं जैसे बोलने वारा अपने देख उसे साथ प्रएप करता है मैं याफी हां मैं याफी हां उदहर मैं पड़ रहनी हूँ इसमें वक्ता अठाथ बोलने वारा अपने ने तरीजिकर है कि मैं पड़ रही हूँ तो हम उसे की क्याद है पुरुष वाचे शर्नाप करता है फिर अगे है अबातिनों अठाथ बोलने वाला अपने ने उसक्त cert प्रुंका दो करता है बलकि उसलेन वाले तरीजिस्या सब्रुंका करता है है जैसे तुम, तुम भी खेड़े, तुम ही खेड़े, तो यहाँ पर जूतकुम सब्ज है, वो बोलने वाला सुनने वाले के लिए पर इंतर है, तो तुम, तुम्हारा, तुम्हे, तुम, तुम्हारा, तुम्हे, यह जो सब्ज है तुम्हारा तुम्हे, बोलने वाला सुनने वाले के लिए पर इंतर करता है, इसके बाद है अन्य, अन्य अर्फाथी बोलने वाला अपने लिए कोसा पर इंतर करता है, सुन्ने वाले के लिए प्रईटर नहीं करता है अब भी तुम किसी अन्य के लिए जो सब्द प्रईटर करता है उसे भी हम पूरु स्वाचे सरणाब देखें जैसे वह जा रहा है तो बच्चों यहां पर जो वह है वह सरवनाम सब्द है वो किसी अन्य के लिए प्रहिक्त हो रहे और ठाक वह सब्द बोलने वारा अपने के प्रहिक्त नहीं कर रहे नहीं कि सुने वाले करें प्रहिक्तुकत है, बल्कि वह सब्र किसी अन्द के लिए प्रहिक्तुकत है, तो वह सब्र में क्या है? पुरुसवाचा सर्वना, तो इसके अंतरगत है, वह, दे, यह, यह, आ, तो बच्चों, इस अधार को देखे, मैं और हम, तुम, तुम्हार, तुम्हें, वह, बे, यह, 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 पुरुसवाचा सर्वनाम की दहरन, और इन उधारनों के अधार कर, हम पुरुसवाचा सर्वनाम को तीन भागों में दुखक्त कियें, अर्थार, पुरुसवाचा सर्वनाम की तीन भेरोते हैं, पहला बोलने वारा अपने लेजयो सब्द प्रईक्त करता है उसे हम कहते उत्तम पूरुष उत्तम पूरुष वाटक से रवनाओ दूसरा है बखता सुनने वारे के लेजयो सब्द प्रईक्त करता है उसे हम कहते हैं मज्जा पूरुष मज्जा पूरुष पूरुष वाटक से रवनाओ और इस तरह वह बय यह यह तो इसमें बोलने वारा जो सब्द है किसी अन्य के लिए प्रयोग करता है तो उसे हम कहते हैं अन्या पूरुष वाटक साहरा है अन्य मि पूरू स्वाचय सरुना तो बच्छों यह पूरू स्वाचय सरुना पूरू स्वाचय सरुना के किन पूप भेद होते हैं पहला है पूरुष वाचर सर्वना, दूसरा मध्यम पूरुष वाचर सर्वना और तीसरा है अन्य पूरुष वाचर सर्वना बच्चो इसके बाद है दूसरा निश्य वाचर सर्वना निष्टे बाचे सर्वना निष्टे बाचे सर्वना जी सर्वना किस निष्शित रेक्ति या बस्तू के बाड़े में बता चलता है उसे हम निष्टे बाचे सर्वना जेते हैं उधारण या मेरी पुस्तक है बच्चो यह मेरी पुस्तक है और फार निश्चित है यह पुस्तक मेरी है किसी और की नहीं है तो इसे लिए हो निश्चय वाज़े चलना कहते हैं एक और उद्धान लेते हैं यह मेरी बड़ी बहन है यह मेरी बड़ी बहन है अथा यह जो है वो मेरी बड़ी बहन है छोटी बहन नहीं है और मेरी बहन है तो इसे हम कहेंगे निश्चय वाज़े सर्वना तीसे ने अनिश्चय वाज़े सर्वना है अनिश्चय वाज़े सर्वना है किसी वैक्ति या वस्तु के निश्चय होने का पता न चलिए उसी हम अनिश्चय वाज़े सर्वना सब्द देरते हैं उधारन बाहर कोई खड़ा है तो यहां पर देखें बाहर कोई खड़ा है कोई सब्द क्या है सर्वना और कौन खड़ा है उसके वाज़े निश्चय नहीं है कोई भी राम श्यांग कोई भी खड़ा होता है तो हम नहीं जाते हैं अब कौन है तो इसे हम कहेंगे अनिश्चय वाज़े सर्वना जिसमें कोई निश्चय नहीं होता है कि कौन है जिसके बारे हम नहीं जाते हैं उसे हमेरे हम कहते हैं अनिश्चय वाज़े सर्वना बच् इसके बारे में हम कल पढ़ेंगे. Thank you.